लोकसभा चुनाव को मद्देनजर रखते हुए भारतीय जनता पार्टी ने मध्य प्रदेश की सभी उनतीस सीटों पर अपने प्रत्याशी उतार दिए हैं। हालाँकि कांग्रेस से अभी तक 10 सीटों पर ही उम्मीदवारों के नाम सामने आए हैं। बीजेपी ने पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान को विदिशा लोकसभा सीट से प्रत्याशी बनाया है। ऐसे में अब चर्चा ये तेज है कि आखिरकार कांग्रेस की तरफ से किसे उतारा जाएगा। कांग्रेस उनके सामने anuma acharya को टिकट दे सकती है। आखिरकार anuma acharya कौन है जो दिग्गज नेता शिवराज सिंह चौहान को चुनौती देती हुई नजर आएँगी, टक्कर देती हुई नजर आएँगी। जानकारी दे दें कि anuma acharya इंडियन एयरफोर्स में विंग कमांडर रह चुकी हैं। अनुमा भारतीय वायुसेना आईएएफ की पूर्व महिला अधिकारी हैं। यदि कांग्रेस की तरफ से anuma acharya उतरती हैं तो यह पहली बार होगा कि वह प्रत्याशी के तौर पर नजर आएँगी। आपको बता दें कि anuma acharya इंडियन एयरफोर्स के संयुक्त निदेशक के पद से रिटायरमेंट ले चुकी हैं। चुनाव लड़ने के लिए ही अनुमा ने स्वैच्छिक रिटायरमेंट लिया है। अब यही देखना होगा कि anuma acharya क्या वाकई में चुनाव लड़ती हुई नजर आएँगी। आपको जानकारी दे दें कि कांग्रेस पार्टी उन्हें टिकट देती है तो वह पूर्व सीएम विदिशा से भाजपा के प्रत्याशी shivraj singh chouhan को हरा सकती हैं, ऐसा anuma acharya का दावा है। आपको बता दें कि 2018 में आम आदमी पार्टी की टिकट पर विधानसभा चुनाव वह लड़ चुकी हैं, लेकिन वे ये चुनाव भारी मार्जिन से हार गई थीं। महज 607 वोट ही anuma acharya को मिले थे। अब यही देखना होगा कि आने वाले समय में anuma acharya क्या इस सीट से चुनाव लड़ती हुई देखी जाएँगी। जानकारी दे दें कि विदिशा भाजपा की सबसे सेफ सीटों में शुमार हैं। यहां से विदेश मंत्री रह चुकी सुषमा स्वराज भी सांसद रही हैं। वहीं भाजपा के रमाकांत भार्गव अब इस सीट से सांसद हैं, लेकिन शिवराज के जो करीबी माने जाते हैं, इस बार shivraj singh chouhan पर बीजेपी ने दाव लगाया है। देखते हैं कि आखिरकार shivraj singh chouhan यहां पर भारी मतों से जीत हासिल कर पाते हैं या नहीं। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही। तब तक के लिए आप देखते रहिए next9news।